नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। इस वीडियो नोट के माध्यम से भी हम प्रश्नों को थोड़ी ज़्यादा संख्या में ले रहे हैं, तो आप धैर्य से पूरा वीडियो देखिएगा, साथ ही आप इसे शेयर भी करके जाइएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, आपका बिना समय व्यर्थ किए चार सौ इक्यावन से लेकर। देखिए 451 क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय संविधान में किस प्रकार की संघीय व्यवस्था का प्रावधान है। देखिए भारत में संघीय व्यवस्था तो है, लेकिन किस प्रकार की संघीय व्यवस्था है, तो देखिए हमारी एकात्मकता की ओर झुका हुआ संघात्मक संविधान संघीय व्यवस्था। हमारे देश की संघीय व्यवस्था जो है वो संघात्मक है, लेकिन एकात्मकता की ओर झुकी हुई है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। फोर्टी फोर फिफ्टी टू, भारत में भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल आपने जनरल क्वेश्चंस में भी देखा होगा, ये थे सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए 453, भारत का उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है, किसे देता है? तो वो भारत के उपराष्ट्रपति को। देखिए भारत के राष्ट्रपति को यदि अपना त्यागपत्र देना है तो वो किसे देंगे? भारत के उपराष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति को जब हटाया जाता है तो उस प्रक्रिया को महाभियोग कहा जाता है, वो जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में वर्णित है। ध्यान में रखिएगा, जब राष्ट्रपति अपनी स्वेच्छा से त्यागपत्र देंगे तो वो उपराष्ट्रपति को देंगे, लेकिन यदि उन्हें किसी कारणवश हटाया जा रहा है तो उस हटाने जाने की प्रक्रिया महाभियोग कहलाती है, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 454, लोक लेखा समिति में कुल सदस्य कितने होते हैं? देखिए संसद की कुछ समितियां होती हैं जिसके अंतर्गत प्राकलन समिति, लोक लेखा समिति, अन्य भी कई समितियां होती हैं। इसमें लोक लेखा समिति में दोस्तों कुल सदस्य जो होते हैं वो कितने होते हैं? 22 होते हैं। इस लोक लेखा समिति के बारे में हमने पिछले वीडियो नोट्स के माध्यम से बात भी की थी, यदि आपने वीडियो नोट ध्यान से पूरे देखे हैं तो। नेक्स्ट देखिए 455, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद का नाम किसने दिया? भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहकर कौन पुकारते हैं? तो ग्रेनवाइल ऑस्टिन। ग्रेनवाइल ऑस्टिन भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहकर बुलाते हैं, पुकारते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों 456 क्या कहता है 456?
संविधान के किस अनुच्छेद में यह स्पष्ट किया गया है, भारतीय संविधान की बात की जा रही है कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 विलंबन की शक्ति सीमा से बाहर है। ये है तीन सौ उनसठ में। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में बताया गया है कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 विलंबन की शक्ति सीमा से बाहर है। 457 भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबन किया जा सकता है केवल किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रीय आपात घोषणा के द्वारा। मतलब राष्ट्रपति के द्वारा जब राष्ट्रीय आपात की घोषणा की जाएगी उस समय भारतीय संविधान द्वारा जो प्रदत्त हमें मूल अधिकार हैं उनको निलंबित किया जा सकता है। 458 मंत्री परिषद सामूहिक रूप से, ये प्रश्न बहुत आते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं जब ये प्रश्न सामने आते हैं, क्योंकि बार-बार पढ़ा हुआ नहीं होता, कंसेप्ट क्लियर नहीं होता। तो मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। 459 कोई भी विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं, यह निर्णय किसके द्वारा लिया जाएगा या किया जाएगा? कोई भी विधेयक पेश किया गया, वो विधेयक वित्त विधेयक की श्रेणी में आता है या नहीं आता है, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। 460 सामान्यतः लोकसभा की कार्यवाही शुरू होती है कौन सी प्रक्रिया से दोस्तों? प्रश्नकाल से। कौन सी? प्रश्नकाल से लोकसभा की कार्यवाही शुरू होती है। 461 भारत में निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गया किस संशोधन के द्वारा? तो 86 छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा भारत में निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गया। ये छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा ये हो पाया। 462 भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन मंडल द्वारा चुने जाते हैं। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन मंडल द्वारा चुने जाते हैं, जो बनता है किनसे? संसद तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों से। देखिए मैं कितना शब्दों पे जोर डाल के बोल रहा हूं, तो आपको ध्यान से सुनना है कि संसद और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों से, केवल किन से? निर्वाचित सदस्यों से, मनोनीत से नहीं, मनोनीत इसमें भाग नहीं लेते। संसद और राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 463 क्या कहता है कि भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है किसके द्वारा? तो संसदीय अधिनियम के द्वारा वृद्धि की जा सकती है। 464 भारत में न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार किसे प्राप्त है? तो न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार उच्चतम न्यायालयों व उच्च न्यायालयों को प्राप्त है। भारत के, भारत में न्यायिक व्यवस्था की यदि हम बात करें तो न्यायिक पुनरावलोकन की जो सुविधा है, जो अधिकार है, वो उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालयों को प्राप्त है। 465 उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज व्यवस्था को प्रारंभ करने वाला कौन सा पहला राज्य है? तो वो कौन सा है दोस्तों? राजस्थान। भारतीय संविधान की किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के गठन की बात की गई है? निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन की बात किसमें की गई है? अनुच्छेद 324 में, 324। चार सौ सड़सठ देखिए, मिलान प्रश्न है। इसमें आंसर्स हालांकि आमने सामने लिखे हुए हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि मिलान प्रश्न काफ़ी पूछे जाते हैं। एक तरफ एक कैटेगरी आ जाएगी, दूसरी तरफ दूसरी कैटेगरी आ जाएगी, सही को मिलान करना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक तरफ संस्था है, दूसरी तरफ उनके कार्य अधिकारी हैं। अब इनको हमें मिलान करना है। तो नगर निगम का कार्य अधिकारी दोस्तों मेयर कहलाता है, ग्राम पंचायत का सरपंच कहलाता है, नगर पालिका का चेयरमैन कहलाता है और वार्ड का वार्ड पार्षद कहलाता है। तो एक तरफ संस्था हो गई, दूसरी तरफ उनसे संबंधित कार्य अधिकारी हो गए, जैसे नगर निगम, ग्राम पंचायत, नगर पालिका, वार्ड। ठीक है, तो ये मेयर, सरपंच, चेयरमैन और पार्षद। ओके, नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका में न्यायपालिका क्या है दोस्तों? सर्वोच्च है। यूएसए में यदि हम न्यायपालिका की स्थिति देखें तो न्यायपालिका क्या है? सर्वोच्च है। द्विसदनात्मक या द्विराज्य व्यवस्था किस शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता है? तो ये संघात्मक शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता है द्विसदनात्मकता या द्विराज्य व्यवस्था। ठीक है दोस्तों, प्रश्न सारे महत्वपूर्ण हैं। यदि वीडियो नोट में आप अब तक बने हुए हैं तो वीडियो के बारे में COMMENT भी कर दीजिएगा और इसे LIKE तो कर ही दीजिएगा।
470 देखिए, यदि किसी देश की शासन व्यवस्था अध्यक्षात्मक है, कैसी व्यवस्था? अध्यक्षात्मक है, तो कैबिनेट के सदस्य किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। समझना चाहिए कि कोई देश है, वहां पर शासन व्यवस्था अध्यक्षात्मक है, ठीक है, तो वहां पे कैबिनेट के जो सदस्य हैं वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होंगे, क्योंकि अध्यक्षात्मक व्यवस्था में आपको पता होगा प्रेसिडेंट ही सब कुछ होता है। ओके, तो यहाँ पर राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होंगे। नेक्स्ट देखिए, किताब है एक law of constitution, law of constitution के रचयिता कौन है? तो ए वी डाइसी, डाइसी ने इनकी रचना की। नेक्स्ट देखिए 472, यह प्रसिद्ध कथन किसका है कि संसदीय शासन व्यवस्था में मंत्रिमंडलीय उत्तरदायित्व की ओट में नौकरशाही फलती फूलती है। काफ़ी फेमस, काफ़ी अच्छा प्रश्न है नौकरशाही को लेकर। ये रैमजे म्योर का कथन है दोस्तों। ये कहते हैं कि संसदीय शासन व्यवस्था में मंत्रिमंडलीय उत्तरदायित्व की ओट में नौकरशाही फलती फूलती है, ये रैमजे म्योर का कथन है। 473, नौकरशाही को न्यू डेपोटिज्म कहकर इसकी आलोचना करने वाले कौन हैं? लॉर्ड हीवर्ट नौकरशाही को न्यू डेपोटिज्म कहकर इसकी आलोचना करते हैं, लॉर्ड हीवर्ट। नेक्स्ट देखिए 474, संघीय सरकार वाले देशों में व्यवस्था का प्रमुख आधार क्या है? तो शक्तियों का विभाजन। क्या है? शक्तियों का विभाजन। संघीय सरकार वाले देशों में व्यवस्था का मूल आधार है शक्तियों का विभाजन। किस व्यवस्था के आधार पर अध्यक्षात्मक व संसदात्मक सरकारों का वर्गीकरण किया जाता है? विधायिका व कार्यपालिका के संबंध के आधार पर। विधायिका व कार्यपालिका के संबंध के आधार पर। 476, संसदात्मक व्यवस्था में विधायिका कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी होती है। देखिए इन प्रश्नों को बहुत ध्यान से देखना है आपको, ठीक है। संसदात्मक यदि व्यवस्था है किसी देश में तो वहां पर कार्यपालिका कार्य विधायिका जो है, विधायिका जो है वो कार्यपालिका के प्रति क्या होगी? उत्तरदायी होगी। संवैधानिक सरकार में प्रत्येक गतिविधि किसके अनुसार होती है? क्योंकि नाम ही देखिए संवैधानिक है तो संविधान के अनुसार होगी। प्रत्येक गतिविधि किसके अनुसार होगी? संविधान के अनुसार होगी। शक्ति पृथक्करण सिद्धांत किसने दिया दोस्तों? बहुत महत्वपूर्ण है, देखिएगा, ये मॉन्टेस्क्यू ने दिया। किसने दिया? शक्ति पृथक्करण सिद्धांत किसने दिया? मॉन्टेस्क्यू ने दिया।
पुस्तक है एक spirit of laws. Spirit of laws ये किसने लिखी? ये मॉन्टेस्क्यू ने लिखी। स्पिरिट ऑफ लॉज, शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत किसने दिया? मॉन्टेस्क्यू ने। और स्पिरिट ऑफ लॉज किताब किसकी है? मॉन्टेस्क्यू की। शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत में पर किस प्रकार की शासन व्यवस्था संचालित होती है? शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत मॉन्टेस्क्यू ने दिया। मॉन्टेस्क्यू की किताब है स्पिरिट ऑफ लॉज। और शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत पर किस प्रकार की शासन व्यवस्था संचालित होती है? तो अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था। तो हम कह सकते हैं कि भाई यूएसए में ही शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को लागू किया गया, मॉन्टेस्क्यू ने वहीं के बारे में दिया और वहां पर शासन का कैसा है? अध्यक्षात्मक है। समझ में आ गई बात? नेक्स्ट देखिए 481, भारतीय व अमेरिकी शासन व्यवस्था में समानता है किस प्रकार की? न्यायपालिका की स्वतंत्र स्थिति। ठीक है, हमारे यहाँ पे न्यायपालिका स्वतंत्र काम करती है। अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में सरकार व राष्ट्र का प्रमुख कौन होता है? पहले ही हम ये बात कर चुके। अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में राष्ट्रपति ही सरकार का भी प्रमुख होता है और राष्ट्र का भी प्रमुख होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए 483, फिलीबस्टर प्रक्रिया क्या है? फिलीबस्टर ये शब्दावली आ सकती है आपके। तो सीनेट के सदस्य बिल पारित करने में रुकावट डालते हैं, ये व्यवस्था अमेरिका में पाई जाती है, यूएसए में, तो इसे कहते हैं फिलीबस्टर। क्या कहते हैं? फिलीबस्टर। सीनेट के सदस्य बिल पारित करने में रुकावट डालते हैं। चार सौ चौरासी, संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान कब लागू हुआ? तो देखिए 4 मार्च सत्रह सौ नवासी को, 1789 में। संघात्मक व्यवस्था वाले देश प्रमुख कौन से हैं? यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा। यूके की राजनीतिक व्यवस्था की सु-, सुस्पष्ट विशेषता क्या है वहां पर? संसद की सर्वोच्चता। राजनीतिक हास की अवधारणा किससे संबंधित है? तो Samuel Huntington, Samuel P Huntington ने दी थी राजनीतिक हास की अवधारणा। 488 देखिए, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली चुनावी तंत्र में सुनिश्चित करती है क्या? अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व को। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली चुनावी तंत्र में अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करती है। व्यवहार के धरातल पर बात करें तो चीन की कौन सी पार्टी संपूर्ण राजनीति की धुरी है? तो वो है कम्युनिस्ट पार्टी। 490, अमेरिका में, अमेरिका में निम्न व उच्च सदन कौन कौन से हैं? तो देखिए यहाँ पर अमेरिका में निम्न व उच्च सदन है दोस्तों। यहाँ पर देखिए प्रतिनिधि सभा व सीनेट।
चार सौ इक्यानवे, स्विट्जरलैंड के द्वारा संविधान कब अंगीकार किया गया? स्विट्जरलैंड के द्वारा संविधान कब अंगीकार किया गया? तो 1874 में। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण कहाँ मिलता है? तो स्विट्जरलैंड में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण मिलता है। ये प्रश्न डायरेक्ट ऐसे ही पूछा जाता है, तो स्विट्जरलैंड ध्यान में रखिएगा। मिलान प्रश्न है, एक तरफ लोकतंत्र के सिद्धांत है, दूसरी तरफ उनसे समर्थक है। वैसे तो ये आमने सामने लिखे हुए हैं, फिर भी आप इनको ध्यान में रखेंगे। एक प्रश्न में चार प्रश्न क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। तो अभी भी आप वीडियो नोट में बने हुए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके जाइए दोस्तों। आपका लाइक मुझे मोटिवेशन देता है, आपका कमेंट मुझे मोटिवेशन देता है, ठीक है। हमारी गलतियों पे आप जब ध्यान देते हैं तो हमें सुधार करने का मौका मिलता है ना, तो ऐसे जुड़े रहना चाहिए। नव उदारवादी लोकतंत्र का सिद्धांत जो है ये मिल्टन फ्रीडमैन का है। बहुलवादी सिद्धांत जो है रॉबर्ट डेहल इसके समर्थक हैं। अभिजन सी राइट मिल्स लोकतंत्र का अभिजनवादी सिद्धांत, और आमूल परिवर्तनवादी में आता है मैकफर्सन, ठीक है। तो एक तरफ लोकतंत्र के सिद्धांत है जिसमें नव उदारवादी मिल्टन फ्रीडमैन, बहुलवादी रॉबर्ट डेहल, अभिजनवादी सी राइट मिल्स और आमूल परिवर्तनवादी मैकफर्सन से संबंधित है। 494 देखिए दोस्तों, कैबिनेट शासन में, कैबिनेट शासन में सामूहिक उत्तरदायित्व होता है। संघात्मक शासन में शक्तियों का पृथक्करण पाया जाता है। एकात्मक शासन में शक्तियों का केंद्रीकरण या शक्ति का संलयन पाया जाता है, ठीक है। लॉइंडर नामक शासन इकाई किस देश की व्यवस्था से संबंधित है? तो ये जर्मन व्यवस्था से संबंधित है। चार सौ अट्ठानवे देखिए, चार सौ अट्ठानवे देखिए, कानूनी सत्ता का आधार क्या होता है दोस्तों? कानूनी सत्ता का आधार होता है पद। क्या होता है? पद। लैटिन भाषा के शब्द लेजिटिमस का अर्थ क्या है? तो लॉफुल। क्या है? लॉफुल। साफ्टा क्या है दोस्तों? साफ्टा है दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र। साफ्टा क्या है? दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो नोट में हमने आपसे लगभग 50 प्रश्न बात की, जिसमें एक प्रश्न में 3-4 प्रश्नों की बात की, तो लगभग 60 से 65 क्वेश्चंस की हम यहाँ तक बात कर चुके। तो वीडियो नोट आपको अच्छा लगा, कैसा लगा कमेंट करिएगा और अपनी तैयारी जारी रखिए। आपके जो नोट्स हैं, आपके पास जो स्टडी मटेरियल है उसके ऊपर पूरा भरोसा करिए। साथ ही साथ हम आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट क्वेश्चंस लेकर आते रहते हैं जो आपको परीक्षा में एक, अ, क्या कह सकते हैं कि एक मतलब सही तरीके से आपको क्विक रिवीजन की तरह हेल्प करेंगे, हम ऐसे मानते हैं और इसी आशा पे हम आपके लिए काम कर रहे हैं। आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, चैनल को शेयर कर सकते हैं और इन वीडियोस को आपने सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं ताकि जो भी आपके POLITICAL SCIENCE से रिलेटेड मित्र हैं जो तैयारी कर रहे हैं उनको ये काम आ सके। नमस्ते। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।